हेलो दोस्तों, welcome to Veduauraa smart learning. तो मैं सूरज कुमार आपके साथ फिर से जुड़ चुका हूं। तो दोस्तों आज को आज का जो मेरा टॉपिक होने वाला है वो आपका है क्लास एट का, जिसमें आप फंसते हो कुछ कुछ क्वेश्चंस में ऐसे जो आपको बनाने में दिक्कत देता है। वो आपका चैप्टर है ये square And Square roots. इसके बारे में बहुत सारी बातें जानेंगे, क्या होता है, कैसे होता है, कैसे square निकालते हैं, square root का तरीका क्या क्या हो सकता है, square का तरीका क्या हो सकता है, सब कुछ जानेंगे। और कुछ ट्रिकी कॉन्सेप्ट भी जानेंगे जो आपके लगेगा ना कि ये मजाक चल रहा है यहाँ पे, जबकि वो मजाक नहीं, वो एक्चुअल में आपके लिए जानने वाली बातें होती है। सबसे पहले यदि जाने कि square होता क्या है, यदि मैं आपसे पूछूं कि बताओ बाबू कि square होता क्या है, ये square क्या चीज है, जिसको हिंदी में आप वर्ग बोल देते हो, वर्ग। तो square है कुछ नहीं, बस ये आपका पढ़ते हो ना ये square, ये square मतलब क्या, इसके एरिया की यदि आप बात करते हो तो क्या होता है, साइड इंटू साइड। मतलब क्या, मतलब कोई भी एक वैल्यू है जो कितने बार रिपीटेड है, कोई भी एक वैल्यू है जो कितने बार रिपीटेड है, टू टाइम्स रिपीटेड है। मतलब, मतलब बाबू यहां पर यह बोलोगे कि any terms, any terms which is repeated at two times called square. मतलब एक square आप किसे बोल सकते हो, जब किसी भी टर्म को, किसी भी टर्म का बोलने का मतलब वो जरूरी नहीं कि आपका नंबर ही हो तभी उसका square होगा। आपका मान लीजिए वेरिएबल टर्म है तो क्या इसका square नहीं होगा? अरे टू एक्स लिखा हुआ है तो इसका square नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो कोई भी ऐसा टर्म जिसको जब हम दो बार रिपीट कर रहे हैं मतलब वो आपका क्या है, square के फॉर्म में है। ओके, इसके बाद जैसे ही थोड़ी सी आगे बढ़ेंगे तो जैसे मैं बोलूं आपसे, यदि मैं बोलूं कि बताओ कि यहां पे मान लो लिखा हुआ है कितना टू एक्स, इसमें आपका वेरिएबल भी दिख रहा है, इसमें आपका कांस्टेंट भी दिख रहा है, तो टू एक्स का यदि square किया जाए तो आप बोलोगे कि टू का square यानी कितना फोर, और एक्स का square यानी कितना फोर एक्स square. ये आपका square का फॉर्म हो गया। ये क्या हो गया, इसका square हो गया ये। ठीक है, बात समझ में आ रही है? मतलब square को क्या मतलब, ये जो हम मैंने चीज किया है वो कैसे फोर एक्स square आया, मैंने इसको क्या किया, टू एक्स को कितने बार रिपीटेड किया है, टू एक्स को टू टाइम रिपीटेड किया है, जिस वजह से जो इसका square आया है फोर एक्स square आया है। बात समझ में आई?
समझो, जैसे मैं बोलूं कि बताओ 15 का square, तो 15 का square बोलने का मतलब ये हुआ कि जो ये 15 है ना वो आपका 2 टाइम्स रिपीटेड है, यानी कि 225। अब बोलोगे कि मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, यस मल्टीप्लाई तो करना पड़ेगा। बहुत बहुत सारे ऐसे तरीके जिससे आप इजीली square निकाल सकते हो यदि कुछ कुछ बातें आपको पता होगी तब, ठीक है। देखो यहां पर समझना बात कि कैसे हम square निकाल सकते हैं किसी भी नंबर का। ऐसे मेनली आप जानो कि 1 टू 30 तक का square तो आपको पता ही होना चाहिए, बट फिर भी मैं ये मान के चलता हूं कि आपको वो भी नहीं पता है। तो पहले आप ये समझो कि 1 टू हंड्रेड की कोई भी नंबर हो, जैसे आपको पता how to find a square, how to find a square of different number. किसी भी नंबर का आप square कैसे निकालोगे, ये चीजें तभी आपको पता चलेगी जब आपको एक फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, जो बच्चा बच्चा जानता होगा शायद, कि जो a plus B का होल square का फॉर्मूला होता है, जो a plus B का होल square होता है वो आपका क्या होता है, a square plus two A B और plus B square. A square plus two A B plus B square, यही तो फॉर्मूला होता है ना। तो मैं अभी अब बोलोगे सर इसका इससे क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है, मैं भी जानता हूं, बट अभी मतलब इसका निकलेगा, क्योंकि मतलब बनाने से मतलब बनता है, तो मतलब समझो, रिपीट करो, ठीक है। तो ये देखो a plus B का होल square, ये तो आपको पता है। मैं अभी एक थोड़ा सा इसमें चेंजिंग ला रहा हूं, सबका प्लस हटा देता हूं मैं, ये भी प्लस, जाओ भाई काम से घूमने चले जाओ, अभी तुम्हारी जरूरत मुझे नहीं है। ओके, तो ए बी का square यानी कि क्या करो आप, ऐसे सब में बार दे दो। ये चीज समझ रहे हो, समझना अच्छे से कि जो आपका a plus B का होल square था उसको मैंने क्या किया, थोड़ा सा चेंज करके उसको ए बी का square कर दिया। तो ए बी का square मतलब सबसे मैंने प्लस हटा दिया, तो सबसे प्लस हटाना मतलब सबसे हटा दो। अब ये क्या आ गया, एक फॉर्म आ गया आपका ए बी का square is equal to A square bar two A B bar B square. आपको शुरू क्या करना है, स्टार्टिंग करना है आपको उल्टे साइड से, ठीक है, आपको स्टार्ट करना है उल्टे साइड से, मतलब इधर से, ठीक है। करने क्या वाले हैं, तो square निकालने वाले। जैसे मैं आपसे बोलूं कि बाबू बताओ मुझे कि 12 का जो square होने वाला है वो क्या होने वाला है। क्या चीज पूछा मैंने, क्या पूछा मैंने कि 12 का square जो होने वाला है क्या होने वाला है। मतलब आपको ये फॉर्मूला पे इसको सेट करना है। देखो तो जरा, अभी मान लो वन जो है ना आपका वो ए का काम कर रहा है और टू जो है वो बी का काम कर रहा है, ठीक है। वन जो है वो ए का काम कर रहा है और टू जो है वो बी का काम कर रहा है। तो आप बताओ ट्वेल्व का square मतलब कितना, वन बार टू का square हो गया, वन बार टू का square. चलो यहां पर आप मन, अपने मन से बार दे सकते हो। मैंने क्या बोला, पीछे से शुरू करना है आपको, उस साइड से शुरू करना है। तो सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, सबसे पहले आपको दिख रहा है बी square. बी square मतलब कितने का square, बी आपका टू है ना, तो टू का square यानी कितना, फोर हो जाएगा, हो गया फोर। चलो ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई आपको। फिर मैंने बोला है टू ए बी, तो बताओ टू ए बी कहने का मतलब क्या हुआ कि टू यहां पर मान लो है और ए बी से ए बी को मल्टीप्लाई करो कितना आएगा टू, और एक टू ए बी था तो टू इंटू टू कितना फोर, फोर हो गया। फिर आपका वन का square है, क्योंकि ए आपका कितना है अभी वन ही तो है, तो वन का square यानी कितना वन फोर्टी फोर आपका हो जाएगा ट्वेल्व का square. तो आप ये पूछोगे कि सर ये सभी पे अप्लाई होगा क्या, तो यस, आप ये समझो कि 99 तक का square निकालोगे तब भी ये चीज अप्लाई होगा, क्योंकि दो डिजिट वाला जितना भी नंबर है मैक्सिमम दो डिजिट का नंबर कहां तक जा सकते हो आप, 99 तक, तो सारे में अप्लाई होगा। तो बोलोगे सर वन डिजिट वाले में भी अप्लाई हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है भाई। एक बात समझो कि मैं आपसे बोलूं नाइन का square, ये भी आपको नहीं पता है, मैं मान के चल रहा हूं कुछ नहीं पता है, इसलिए सीखने में मजा आएगा। नाइन का square ना लिखकर हम इसको जीरो नाइन का square तो लिख सकते हैं ना। एनी डाउट किसी को? कोई डाउट नहीं है, नहीं है ना? मतलब क्या, आप ऐसे समझो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, एट एट जा सिक्सटी फोर, नाइन नाइन जा एट्टी वन, टेन तक तो square सबको पता ही होता है। तो बी square यानी कितना, नाइन का square आप मल्टीप्लाई भी कर देना एट्टी वन होता है। एट्टी वन का आप क्या लिखो, वन लिखो, और रिमेनिंग में क्या रख दो, एट, क्या रख दो, एट। फिर टू ए बी करोगे तब भी जीरो आएगा, वन का square करोगे तब भी जीरो ही आने वाला है। मतलब ओवरऑल आपका जो वैल्यू होगा वो आपका 81 ही होगा। वन डिजिट वाले में दिक्कत नहीं। अब जैसे कोई बड़ा नंबर मैं लेके देखता हूं, लार्ज नंबर 34 का square क्या होगा, कितने का, 34 का square क्या होगा। मैंने क्या बताया पहले कि आपको ए और बी एज्यूम करना है, तो ये आपका भी ए का काम कर रहा है और ये आपका भी बी का काम कर रहा है, ठीक है। बी का square यानी कितने का square, बी का square पहले क्या करते थे देखना जरा, पहले करते थे बी square तब टू ए बी तब ए square. मतलब यहां भी पहले फोर का square करेंगे, फोर का square कितना होता है, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्स मैं लिख दूं, सिक्सटीन का सिक्स, रिमेनिंग इन हैंड कितना बचेगा, वन बचेगा। ओके ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद टू ए बी था ना, तो फोर थ्री जा, तो अभी ए बी कितना आया ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा, क्योंकि टू, टू ए बी का मतलब क्या, टू ए बी का मतलब ए बी आपका क्या है थ्री और फोर है, उसको आप टू से मल्टीप्लाई करोगे यानी ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और वन रिमेनिंग था ना आपका, तो रिमेनिंग था तो उसको भी लिख ही दो, तो ट्वेंटी फाइव हो गया। ट्वेंटी फाइव होने का मतलब है कि यहां पर अब क्या हो गया, रिमेनिंग टू बचेगा। फिर आपका कितने का square था, ए का square ना, ए का square यानी कितने का square, थ्री का square, थ्री का square कितना नाइन, नाइन और टू कितना होता है इलेवन, यानी कि थर्टी फोर का जो square होने वाला है वो आपका इलेवन फिफ्टी सिक्स होने वाला है। इतनी बात समझ में आ गई, ऑल इज क्लियर। चलो देखो आगे, तो ऐसा नहीं कि यहां पर ये रुक जाएगा, आप नाइंटी सिक्स का भी square निकालो ना जी, नाइंटी सिक्स का square निकालो आप, ठीक है। मैंने क्या बोला पहले कि बी square, बी square यानी कितने का square, सिक्स का square, सिक्स, क्योंकि ये आपका अभी ए है और ये आपका अभी बी है, यानी सिक्स का square कहने का मतलब है कि थर्टी सिक्स रिमेनिंग कितना बचेगा थ्री, ठीक है। थर्टी सिक्स का सिक्स रिमेनिंग कितना बचेगा थ्री। उसके बाद टू ए बी, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर टू जा वन हंड्रेड एट, वन हंड्रेड एट आ गया और थ्री रिमेनिंग था ना, तो one hundred eight, one hundred nine, ten, eleven, one hundred eleven हो गया। वन हंड्रेड इलेवन का क्या वन लिखूंगा, रिमेनिंग कितना बच जाएगा इलेवन, ठीक है। फिर नाइन नाइन जा, क्योंकि ए का square होता है, यानी नाइन नाइन जा कितना एटी वन, एटी वन और इलेवन कितना हो जाएगा, एटी वन और इलेवन आपका नाइन्टी टू हो जाएगा। तो यही तो आपका आंसर है ना। दिक्कत एनीबॉडी समझ में आई बात? तो ये तरीका सबको समझ में आ गया, आ गया ना। चलो आगे थोड़ा सा बढ़ू। आपके बुक में बहुत सारे मेथड दिए रहते हैं कि आपको square निकालना है या Square root निकालना है। पहले मैं square पे ही बात कर रहा हूं सारा, फिर अगले वीडियो में Square root पे आऊंगा। पहले square के बारे में सब कुछ जानते हैं, हंड्रेड तक तक ऐसा कर लो कि हंड्रेड तक का square कहीं से भी पूछे तो आप पांच सेकंड में या तीन सेकंड में बता सको, ऐसा, ठीक है। तो देखो आगे यदि बढ़ूं तो दूसरा तरीका मेरे पास है, दूसरा तरीका, ये दूसरा तरीका क्या है भाई, देखो वो तो फर्स्ट मेथड था। दूसरा तरीका ये बोलता है कि आपको कम से कम 25 से प्लस का square निकालना है, ठीक है। चलो अच्छे से लिख देता हूं मैं, square of मैंने यही बोला है आपको कि कम से कम आप कितने तक का square याद करो, 25 तक का तो याद कर ही लो। आप ऑलवेज माइंड में रखना कि जब भी आपसे कोई भी किसी भी टाइम कोई भी पूछे तो 25 तक का square आप याद करो तो बहुत हेल्पफुल रहेगा वो। आपके एग्जाम के क्वेश्चंस में भी सब जगह पे आपको square वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चन दिख ही जाते हैं एक ना एक। तो आप 25 तक square करो, बाकी का square निकालने की जिम्मेवारी मेरी। Yes, I am responsible for your bright future from any point of view, I don't know, but मेरी प्रयास यही रहेगी कि आपको किस तरीके से समझाया जाए। देखो 25 का प्लस का square निकाला, मैं 25 से प्लस और 100 तक जाना है, 2 डिजिट ही है। चलो समझो, जैसे मैं बोलूं आपसे कि बताओ बाबू 49, 49 का square मुझे बताओ क्या होगा, नहीं पता हमको, मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो माथा खराब होगा, माथा खराब होगा तो फिर सर दर्द करेगा, सर दर्द करेगा तो फिर पढ़ाई नहीं कर पाएंगे, और पढ़ाई नहीं कर पाएंगे तो फिर लॉस ही लॉस है। चलो देखो, पहले ये बताना जरा कि अभी हम 25 प्लस और 50 के आसपास लेके चल रहे हैं। तुमको टारगेट क्या करना है, तुम्हें टारगेट करना है 25 को और 50 को। किसको किसको, मैंने सिर्फ दो ही नंबर बोला है। एक टारगेट करो आप 25 को और एक टारगेट करो आप 50 को, इसी दोनों के बीच में रखना है सारे नंबर को, कम या ज्यादा होगा तो इसी से रिलेटेड होगा। सबसे पहले जरा मुझे बताना तो कि 50 से 49 कितना कम है, कितना कम है बताओ, जल्दी बताओ। तो 50 से 49 सबको पता है कि 1 कम है, ठीक है, 1 कम है यानी कि 1 का square करेंगे, जितना कम रहेगा उतना का square करेंगे, यानी 1 का square 1 होता है, लेकिन एग्जैक्ट में 1 को हम कैसे लिखते हैं, 0 और 1, दो डिजिट में लिखते हैं ना, क्योंकि मैंने दो डिजिट का square सीख रहा है सारा, मैंने सीखा है दो डिजिट का square, तो आपको दो डिजिट ही रखना है, 0 1 0 4 0 9, कम से कम मिनिमम या मैक्सिमम कुछ भी बोलो आपको 2 डिजिट ही देना है, ठीक है। तो 0 1 मैंने लिखा, कोई रिमेनिंग बचा नहीं बचा रिमेनिंग, चलो बात खत्म। अब ये 25 से कितना ज्यादा है जल्दी बताओ, कितना ज्यादा? तो आप बोलोगे 25 से ये 24 ज्यादा है ना, 24 ज्यादा यानी कि 2401 आपका ये आंसर हो जाएगा। करके देख सकते हो मल्टीप्लाई कि 49 का जो square होने वाला है वो आपका 2401। मैं फिर से बताता हूं एक और एग्जांपल लेकर, जैसे मैं बोल रहा हूं आपसे 42 का square मुझे निकालना है, किसका, 42 का square. तो सिंपल सी बात आपके साथ, बताओ 50 से कितना कम है 42, 50 से 42 कितना कम है? तो आप बोलोगे कि 50 से 42 8 कम है, 8 का square कितना, 64। बस टू डिजिट फुलफिल हो गया ना, मतलब हमको कोई भी छेड़छाड़ इसमें नहीं करना है, टू डिजिट है तो है, ठीक है। उसके बाद 25 से 42 कितना ज्यादा होगा, तो 25 से 42 यानी सोचो 17 ज्यादा नहीं है क्या, तो बस इसको एज इट इज क्या कर दो, 17 जितना ज्यादा उतना लिख दो, यही इसका square होने वाला है। ओम स्वाहा। बात समझ में आ गई। उसी तरह से चलो अभी तक तो आप एक डिजिट में आए, दो डिजिट में आए, तीन डिजिट, तीन डिजिट वाला भी एक लेके देखते हैं। जैसे आपसे पूछा जाए बाबू बताना भाई 36 का square मुझे निकालना है, क्या होगा इसका square, तो मैंने आपको बताया कि 25 तक आपको square याद करना ही पड़ेगा, तभी इस चीज को आप समझ सकते हो, नहीं तो कहीं ना कहीं जाकर पर। जैसे 36 है, 50 से कितना कम, 50 से आपका कितना कम हुआ 14, और 14 का जो square होता है वो आपका होता है 196। 196 होता है, मतलब क्या हम मैंने बोला था कि आपको मिनिमम या मैक्सिमम कितना भी हो आपको टू डिजिट ही लेके चलना है, यानी यहां पर आपका 96 ही होने वाला है, अलावे कुछ भी नहीं होगा। रिमेनिंग कितना बच गया 1, 1 को आपको रखना ही है रिमेनिंग में। फिर बताओ 25 से 36 कितना ज्यादा है, 25 से 36 11 ज्यादा नहीं है क्या? अब 11 जैसे ही ज्यादा है और 1 रिमेनिंग था यानी कि 12 हो जाएगा, 1296 आपका क्या हो जाएगा, 36 का square हो जाएगा। तो आप बोलोगे कि सर क्या ये सा, ये जो रूल है वो सब पे अप्लाई होगा? यस, कम से कम मानो 100 तक तो अप्लाई होगा ही होगा ये रूल, एकदम कंफर्म। चलो देखो, बहुत गर्मी है आज, लाइट भी नहीं है इधर, पता है आपको, गर्मी में पढ़ा रहा हूं मैं, फिर भी आप अच्छे मैं भी अच्छा। देखो तो बोला ये जा रहा है कि जैसे मुझे निकालना है 32 का square, कुछ नहीं करना है, बस वही अप्लाई। 50 से कितना कम, 50 से कितना कम यानी 18 कम ना, 18 कम यानी कि 18 का square करेंगे कितना आएगा 324। वो तो आपको याद करना पड़ेगा ना 25 तक, नहीं तो फिर वो वाला ए प्लस बी का होल square पे सेट करके देख लेना। तो 324 आने का मतलब है कि मैं 24 लिखूंगा और 3 आपका कहां जाएगा, रिमेनिंग में जाएगा। एक आपका कॉलम मेथड है जो आपका आर एस अग्रवाल में फॉलो होता है, एक आपका फैक्टराइजेशन मेथड भी है, बहुत सारे ऐसे मेथड्स हैं जो कि आप अप्लाई कर सकते हो। ऐसे अभी फिलहाल मैं ये बता रहा हूँ कि आप जैसे आपका एमसीक्यू आ गया तो एमसीक्यू ही देखते हो आप, आजकल ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाता है, इसलिए मैं अभी थोड़ा सा इस क्लास में आपको बस इसको कैसे समझना है, कैसे square निकालते हैं, कैसे हम इसको फाइंड आउट करते हैं, सब कुछ वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपका 18 कम था तो 18 का square यानी 324, 324 का मैंने 24 लिखा, रिमेनिंग कितना बचेगा 3। फिर आपका ये 25 से कितना ज्यादा, 25 से कितना ज्यादा, 7 ज्यादा है ना, और 7 और 3 कितना होता है 10, यानी 1024 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई, ऑल इज क्लियर। आगे बढ़ूं, अब आपको 50 प्लस में आना है। जैसे मैं क्या बोला हूं आपसे कि बताओ बाबू कि 53 का square क्या होगा, किसका, 53 का। एक बात बताना जरा, 53 बोलने का मतलब 50 से कितना ज्यादा, क्योंकि हमको क्या करना है, मैंने सिर्फ यही बताया है कि आपको 25 और 50 को ही टारगेट करना है, अलावे और कुछ भी नहीं होने वाला है। ठीक है, बस। तो 53 का square यदि मुझसे बोला जा रहा है 50 से 50 से कितना ज्यादा, तो आप बोलोगे 50 से 3 ज्यादा, 3 का square क्या 9 होता है, लेकिन मैंने क्या बोला है एटलीस्ट 2 डिजिट, ओके, या ऑलमोस्ट 2 डिजिट। और 25 से ही कितना ज्यादा है बताना तो जरा, 25 से 53 कितना ज्यादा है, तो आप बोलोगे 25 से 53 सर आपका 28 ज्यादा है, देखो तो यस, ठीक है, 28 ज्यादा है, यानी 2809 इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, मजा आ रहा है ना? चलो देखो, जैसे मुझसे बोला जाए 67 का square क्या होगा, बताओ 50 से कितना ज्यादा, 17 ज्यादा है ना, यानी कि 17 का square करेंगे कितना आ जाएगा, 289 आएगा। 289 लिखने का मतलब है कि मैं 89 लिखूंगा और रिमेनिंग में कितना बच जाएगा, 2। ओके, रिमेनिंग में कितना बच जाएगा, 2। उसके बाद आपको क्या करना है, 25 से ये कितना ज्यादा है, तो इजी, इजीली समझ सकते हो कि सर 25 लिखते हैं, यहाँ पे 2, यहाँ पे 4 बचता है, यानी 42, 42 और यहाँ 2 ऑलरेडी था, यानी कि 44, 4489 आपका हो जाएगा, 67 का square हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? यही चीज समझना है कि बस मजे लेना यार, कुछ नहीं है प्रेशर वगैरह, square And Square roots पढ़ रहे हैं, बहुत हार्ड चैप्टर है, कुछ भी नहीं है। हर चैप्टर अपने आप में क्या है, खास है। ठीक है, तो देखो ये बात समझ में आई। यही चीज, यही चीज को मैं थोड़ा सा अलग, आप समझो कि जैसे मुझे 74 तक का भी square निकालना है, क्या करेंगे, 74 का square है, 50 से कितना ज्यादा है, 24 ज्यादा है, 24 ज्यादा यानी कि 24 का square कितना होता है, 576। तो 76 मैं लिख दूं और 5 आपका रिमेनिंग में रख दूं, चलो ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। 25 से कितना ज्यादा है, तो ऐसा करो जल्दी से 25 माइनस कर दो, क्या हो जाएगा? आपके मन में है तो मन में, नहीं तो फिर डायरेक्ट भी। 49 है, 49 और 5 कितना होता है? 54 होता है, यानी 5476 आपका क्या हो जाएगा? 74 का square हो जाएगा। अब 75 के बाद इस चीज को भी अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो मैं एक और रूल आपको बताता हूं जो मजेदार है, जो आपको लगे कि वाह वाह सर वाह। देखो वो नहीं करना है, ठीक है। देखो 75 प्लस की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, किसकी? चलो इसको मैं येलो से भी दिखा देता हूं, कलरफुल कंट्री में कलरफुल बातें। 75 प्लस आपको दिखाना है क्या, इस, इस सब का square क्या होगा, कैसे निकालेंगे नहीं पता। मैं बोलूं आपसे, और जाना कहां तक है? जाना तो चांद तक है, लेकिन अभी फिलहाल 100 तक ही जाना है, ठीक है, 100 तक। मैं आपसे बोल रहा हूं कि बताओ 99 का square क्या होगा। You even you even don't know about this, but follow here. देखो 100 से कितना कम, 100 से कितना कम, एक कम, 1 कम है ना, तो 1 का square कितना, एज इट इज 1 होगा। क्लियर है? चलो अब एक बात समझो कि ये 1 से कम है, लेकिन कितने का square किए हो आप? अभी तो 1 आया है, 1 का ना, तो जिसका square निकालना है उसमें से एक घटाए माइनस कर दो, यानी कि 99 लिखा हुआ था, एक का आप square किए हो तो एक इसमें माइनस कर दो, तो 99 में से 1 माइनस करोगे कितना आ जाएगा? 98 ही आपका आंसर है। ए भाई ये क्या कर दिया सर आपने, ये कैसे हो गया, नहीं समझ में आया ना? चलो देखो समझ में आएगा, जरूर आएगा, क्यों नहीं आएगा। 97 का square मुझे निकालना है, ठीक है। 100 से कितना कम, 100 से आपका 3 कम है ना, 3 लेस है। अब जैसे ही 3 लेस है मतलब 3 का square करोगे आप कितना आएगा, 9, यानी कि 09, क्योंकि दो डिजिट आपको लिखना ही है तो फैक्ट है। कितने का square किया, 3 का ना, 97 में से 3 घटा दो बस, और कुछ नहीं करना है। 97 में से 3 घटा रहे हो यानी कितना, 94, यही आपका square होता है। समझ रहे हो बात, क्लियर है? बोलो आगे बढ़ूं। देखो आपको निकालना है 80, 80 अभी रहने दो, अभी 90 पे ही चलते हैं। 92 का square, ठीक है, आपके 100 से कितना कम है ये, 8 ना, तो 8 का square करोगे कितना आ जाएगा, 64। 8 का square कितना, 64। और फिर जितने का square कर रहे हो, 8 का किए हो ना, तो 92 में से 8 माइनस कर दो कितना आ जाएगा, 92 में से 8 माइनस करोगे तो 84 आ जाएगा, तो 8464 square हो जाएगा 92 का। बात समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है ना? बस लाइक कर देना, और लाइक करने के बाद इसको शेयर जरूर कर देना, ताकि ये चीजें जो आप सीख रहे हो आपके फ्रेंड्स लोग भी सीख कर इसका थोड़ा इंजॉय करें, क्योंकि ये सारी चीज़ें पढ़ने के बाद स्टूडेंट्स में है ना या किसी में भी इंटरेस्ट आता है पढ़ाई के प्रति, बस वही इंटरेस्ट मुझे चाहिए आप लोग से, ठीक है। तो देखो आगे यदि बढ़ूं, जैसे मुझसे पूछा जा रहा है 87 का square, बताओ 100 से कितना कम, 100 से कितना कम, तो आप 13 कम बोलोगे ना, 13 का square कितना 169 होता है, तो 169 होता है मतलब आपको दो ही डिजिट लिखना है, 69, रिमेनिंग में आपका 1 बचेगा, ठीक है। और आपका कितने का square किया अभी आपने, 13 का ना, तो 87 में से 13 माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, 74, 74 और 1 रिमेनिंग था यानी कि 75, 7569 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये चीजें समझ में आ गई, इतनी बात क्लियर हो गई। एक और बात जो आप लोग को बतानी है, अच्छी वाली बात, इतनी सारी बातें जानने के बाद आपको लग रहा हो कि वाह सर square तो हम लोग आज तक मल्टीप्लाई करके ही निकाल रहे थे, लेकिन आज फाइनली मुझे ऐसा लग रहा है कि square निकालने के और भी कई तरीके होते हैं जो मल्टीप्लाई से भी इजी है। सारे के सारे मल्टीप्लाई करे करोगे तुम जितने टाइम में उतने टाइम में ये सब करके भी आंसर ला सकते हो square को। देख लो कितना गर्मी है, चलो देखो। उसके बाद आगे की बात यदि करूं तो जब आपका यूनिट डिजिट 5 होता है उसका square कैसे करेंगे, बात को समझना। मुझसे यह बोला जाएगा कि बताओ 15 का square, मैं सिर्फ बात किसका कर रहा हूं, जब आपका यूनिट, जब आपका यूनिट डिजिट क्या रहेगा is equal to 5, then क्या करेंगे, 15 का square निकालना, नहीं पता है मुझे क्या होगा। अरे 15 का square यानी 5 का square और 1 का square, बस यही समझो। 5 का square कितना, 25, 25 होता है ना, और 1 का square यानी 1 इंटू वन करते हो, नहीं, एक स्टेप आगे कर दो, एक का सक्सेसर लो और उसका टेबल करो, यानी 1 वन जा ना करके क्या करोगे, 1 टू जा करो, एक स्टेप आगे बढ़ जाओ, तो 1 टू जा कितना, 2। नहीं समझ में आया, नहीं आया ना। जैसे मुझे निकालना है 25 का square, okay no worry, 5 का square कितना, 5 का square 25 हो जाएगा, और आपका 2 का square कितना होता है 4, बट 2 2 जा ना करके क्या करोगे, 2 3 जा करोगे, एक स्टेप आपको आगे बढ़ना है। 2 का square करने का मतलब है 2 2 जा करना होगा, बट नहीं, आपको एक स्टेप एक सक्सेसर लेना पड़ेगा उसका, यानी कि 2 2 जा ना पढ़कर आप क्या करोगे, 2 3 जा पढ़ोगे, यानी कि 625 आएगा। मैं बोलूं 35 का square, देखो जरा और समझो जरा, फाइव का square ट्वेंटी फाइव ही रहेगा। तो आप बोलोगे सर यूनिट डिजिट फाइव रहने पर क्या लास्ट में आपका टू डिजिट ट्वेंटी फाइव ही रहेगा? यस, हमेशा वो ट्वेंटी फाइव ही रहने वाला, आप अप्लाई करके देख सकते हो। थर्टी फाइव का square यानी कि फाइव का square ट्वेंटी फाइव हो गया, और थ्री का square बोलने का मतलब है कि थ्री थ्री जा, लेकिन आपको थ्री जा नहीं करना है, आपको फोर जा करना है। थ्री फोर जा कितना हो जाएगा? ट्वेल्व, यानी कि ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाना है। बात समझ में आ रही है? यही चीज जैसे आपसे बोला जाए सेवेंटी फाइव का square क्या होगा, तो आप बोलोगे फाइव फाइव जा कितना ट्वेंटी फाइव होता है, और सेवन का square यानी सेवन सेवन जा नहीं करना है, अब सेवन एट जा करना है, एक सक्सेसर यानी सेवन एट जा कितना फिफ्टी सिक्स, यही इसका square हो जाएगा। यदि मैं बोलूं कि बताओ एट्टी फाइव का square क्या होगा, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव होता है, और एट एट जा ना करके क्या करोगे आप, एट नाइन जा करोगे यानी कि सेवेंटी टू। यदि मैं पूछूं नाइन्टी फाइव का square क्या होता है, दोनों तरीके से निकालता हूं मैं, ठीक है, ताकि आपको सेटिस्फैक्शन मिले कि यस मैंने सही बनाया है। पहले फाइव का square कितना ट्वेंटी फाइव, और आपका आ, समझो बात को कि नाइन्टी फाइव का यानी फाइव का नाइन नाइन जा कितना होता है एटी वन, बट आपको एटी वन ना करके नाइन टेन जा करना है यानी नाइन्टी ट्वेंटी फाइव। इसको दूसरे तरीके से करके देखते हैं, जो अभी मैंने इसके पहले बताया था। हंड्रेड से कितना कम, हंड्रेड से ट्वेंटी फाइव कम, ट्वेंटी फाइव मैंने लिख दिया। कितने का square किया फाइव का ना, तो नाइन्टी फाइव में से फाइव घटाओगे तब भी कितना आएगा नाइन्टी ट्वेंटी फाइव। देखो तो दोनों क्या इक्वल नहीं है। बात समझ में आई, मजा आया क्लास? तो देखो इतनी सारी बातें आपने square में जाना कि square निकालने के कितने तरीके हो सकते हैं। आपको square निकालने के लिए दिया जाएगा तो आप सिंपल सा एक मेथड अप्लाई करना, क्या कि जैसे आपसे बोला जाए find the square of different number, जैसे बोला जाए आपको 14 का square निकालना है, तो आप बस ये लिखना 14 into fourteen is equal to, आप कोई भी नंबर अप्लाई करके आप 196 लिख सकते हो। बाकी ये सारा आपका तरीका आपके साथ है, मैं आपके साथ हूं, Veduauraa आपके साथ है, आपकी सफलता निश्चित है। इत्मीनान से, आराम से और बड़े ही काम के साथ, अच्छे कामों के साथ पढ़ाई करेंगे। आज की क्लास में यहीं पे ड्रॉप करूंगा और अगली क्लासेज में जब मैं मिलूंगा तो इसी टॉपिक को आगे मैं बताऊंगा कि कैसे और भी मेथड्स मैं अप्लाई कर सकता हूं। जैसे आपका बुक का कॉलम मेथड है, जैसे और भी मेथड हो जाएंगे आपके, तो सब कुछ मैं बताऊंगा। Square root निकालने के तरीके क्या-क्या हो सकते हैं, सब पे बातें होंगी, लेकिन अगले क्लासेज में। आज के लिए दो मुझे इजाजत। Thank you so much for join this session and take care.